जो फिल्म वाले ने दिखाए मारे, वो ये कम दिखाए इसने, इनके साथ बड़ी ज़्यादतियाँ हुई हैं, बहुत जुल्म हुए हैं। जगमन गवर्नर साहब एक ही पुलिस स्टेशन में गए होंगे मिलने एसएचओ को, वो Sardar Khan है, वो मुझे ही मिलने आए थे। आप यकीन मानिए, उन्होंने हम सबको ये डायरेक्शन दी थी मीटिंग में, इंक्लूडिंग डीजीपी, आईजीपी, एसएसपी, एसएचओ सभी को, कि पंडित यहाँ से माइग्रेट नहीं करने चाहिए, इनको प्रोटेक्ट करो। गवर्नर साहब ने एक भी पंडित को वहाँ से भागने के लिए या माइग्रेट करने के लिए, पलायन करने के जो जो भी आप कहते हैं, किसी को नहीं कहा, ना कहा। मेरे ही अल्डी ने मेरे टेबल के नीचे टाइम बम रख दिया। मुझे किसी ने कहा कि आपको कोई बाहर मिलने आया है जम्मू का। मैंने कहा यार डोगरी बोलने वाला आया है, मैं उसको मिलने खुद ही बाहर चला गया। इतनी देर में मेरा दफ्तर ब्लास्ट हो गया। अगर मैं
ये आपकी किस्मत थी कि आप बाहर निकल गए किसी से मुलाकात करने के लिए तो ब्लास्ट हो गया।
अगर मैं वहाँ रहता ना, उसको कहता बुलाओ अंदर, तब मैं ब्लास्ट हो जाता। मानिए पीएचक्यू के मुलाजिम, पुलिस के मुलाजिमों ने मुझे और मेरे बंदों को कहा, Indian dogs go back, don't touch the students.
PHQ के मुलाजिम,
पीएचक्यू के पुलिस के मुलाजिमों ने कहा था। मैंने कहा डीजी साहब को, जनाब सीधे कर दूं? कहता अभी रहने दो। मैं कहता हूँ डीजी साहब को मैंने एक बार सिपाही के साथ लड़ते हुए देखा। डीआईजी थे एसएस अली, वो कहते हैं सिपाही को गेट आउट। कहता हो क्या बात करता है तू, बाहर से आया है एसएस अली, मैं कश्मीरी हूँ, मैं कश्मीरी Kashmir से किधर गेट आउट जाऊँगा, तुम जाओ गेट आउट, तुम बाहर का है। सिपाही कहता है डीआईजी को। ये हालात थे। फारूक साहब वहाँ रहते थे, इनकी हालत ख़राब थी, ये चले गए थे, इनकी मादरे मेहरबान वहाँ से नहीं गई। वहाँ तक उसको इतनी तंगी थी कि गैस का सिलेंडर लाने के लिए मैं सिपाही भेजता था दुर्गानाग मंदिर के पास, वो बतरा की जैसी। एक गाड़ी में, एसएचओ की गाड़ी में मिलिटेंट को को दूसरी फोर्सों से बचाने के लिए एसएचओ की गाड़ी में मिलिटेंट को वो वहाँ से शिफ्ट करना दूसरी जगह, वो पकड़ा गया रास्ते इसमें जी प्रेग्नेंट औरत है, वो पकड़े गए।
कश्मीरी पंडितों के पलायन को लेकर अलग अलग तरह की कहानियां हैं। हम उन तमाम लोगों से मिलने की कोशिश कर रहे हैं जो लोग उन्नीस सौ उन्नानवे नब्बे की उस दहाई में वादी Kashmir में थे, जिन्होंने अपनी आंखों से कश्मीरी पंडितों के पलायन को देखा या जो किसी जिम्मेदार पोजीशन पर थे और Kashmir में बढ़ रहे आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई लड़ रहे थे। इन्हीं में एक बड़ा नाम Sardar Khan. Sardar Khan एसएचओ रहे हैं उस दौर, उस वक्त में राम मुंशी बाग के एसएचओ रहे हैं और साथ में रिटायर हुए हैं डिस्ट्रिक्ट एसपी के तौर पर। मेरे साथ खान साहब हैं। खान साहब, सबसे पहले मुझे ये बताइए कि आप जिस वक्त वादी Kashmir में कश्मीरी पंडितों का पलायन जो है वो शुरू हो गया, क्या जब आप वहाँ गए कश्मीरी पंडित ऑलरेडी निकल रहे थे, या जब आप गए हैं और उसके बाद जब आपने एसएचओ राम मुंशी बाग के तौर पे काम करना शुरू किया तो जाकर आपने देखा कि पंडित जो है एक एक करके जो है वादी छोड़ रहे?
देखो 89 में तो पहले जो वारदात हुई थी उससे जो जिसके लिए मुझे वहाँ भेजा गया, मैं वहाँ ट्रेनिंग कर रहा था। मैंने पहले भी एक इंटरव्यू दिया कि चंडीगढ़ में ट्रेनिंग कर रहा था। अभी ट्रेनिंग तो मेरी थोड़ी सी दिन हुए थे, तो मुझे बुला लिया वहाँ हेलीकॉप्टर के थ्रू वहाँ लाया गया। नुमानी साहब ने कहा उस वक्त के सरकार को कि हमारे पास बहुत बहादुर आदमी है, बड़ा दलेर है, जम्मू में बहुत काम किया है, किश्तवाड़ में किया है। तो 89 में वो सैदुल्ला था एस एच ओ मासूमा, उसको मार दिया मिलिटेंटों ने। छः घंटे उसकी लाश बाज़ार में सड़क पर पड़ी रही। ना पुलिस में हिम्मत, ना किसी सरकार ने, किसी ने, रिश्तेदारों में इतनी ज़रूरत नहीं थी कि उस लाश को ही उठा के कहीं ले जाते।
कम से कम जनाजा पढ़ते।
मैंने कहा इतना खौफ पैदा कर दिया मिलिटेंटों ने। मुझे ले जाया गया, शुरू किया काम। मैंने बताया पहले भी, लेकिन यहाँ तक तल्लक पंडितों का है। पंडित वो जज था जिसने वो जो सज़ा दी थी मकबूल भट्ट को, बस एक ही आदमी। बाकी पंडित जो थे वो टेररिज्म के या एंटी मिलिटेंसी या मुस्लिम्स के ख़िलाफ़ कभी नहीं थे। 47 में जो गदर हुआ या मुस्लिम या हिंदू मरे होंगे जम्मू प्रोविंस में, लेकिन कश्मीर में एक भी आदमी की कोई कोई किसी ने किसी को नुकसान नहीं पहुंचाया। लेकिन 90 तक जब तक वो, वो पंडित उसको या कुछ और लोगों ने
लगभग इकहत्तर के करीब करीब लोगों को वहाँ शहीद कर गए थे।
90 में 90 में 90 में 89 में शुरू हुआ। वो कोई एक मिलिटेंट था, वो उसका ग्रुप था वो बिट कराटे टाइप का। तो बाकी मिलिटेंटों ने जो है वो पंडितों को ढूंढ के अटैक करने की कोशिश नहीं की। पंडित फिर जो वहाँ से माइग्रेट हुए, एक खौफजदा और एक बड़ी जेंटल कौम थी, इसलिए उन्होंने वहाँ से माइग्रेट कर दिया, क्योंकि वो अड़ने उड़ने वाले नहीं थे, तो वो चले गए। तो कुछ लोग रहे, वो कुछ लोग परमानेंटली वहाँ हैं, आज भी वहाँ ही हैं। मुझे याद है, मैं जब अभी 2006 में बुरहान वानी से पहले वो नूर खान था कमांडर इसका साउथ कश्मीर का, इनका जो इनकी जो है उसको मैंने ही मारा था। वो वो कई साल एक पंडित के घर ही रहा। पंडित वहीं रहता था, क्योंकि यहाँ पंडित के घर छापा नहीं मारते थे, वो उसकी वो सेफ जगह थी, उसकी हाइड आउट। तो ये बहुत पंडित वहाँ रहे हैं, कभी गए ही नहीं वो वहाँ से। लेकिन जो आप कह रहे हैं वो जो माइग्रेट हुए वो, वो डरते ही हो गए थे 90 में।
जाहिर सी बात है खौफ का माहौल था और हुकूमत तो थी नहीं। 19 जनवरी दो हज़ार उन्नीस सौ नब्बे डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने इस्तीफ़ा दिया। उस समय गवर्नर जो थे, उस समय के गवर्नर भी क्या कहते हैं उस समय बदल दिए गए थे। तो मुझे बताइए खान साहब, जब आप वहाँ पहुँचे तो आपने कश्मीर के हालात एग्जैक्टली किस तारीख को आप वहाँ पहुँचे थे और आपने क्या हालात देखे?
मैं दिसंबर 89 में गया था। उसके बाद जब ये चले गए फारूक साहब अपनी सरकार छोड़ के, तो आईजी थे नवानी साहब, उन्होंने कहा यार आप भी जाओ, हम भी हम भी हम भी आ गए रातों रात टैक्सी में। अभी हफ्ता नहीं हुआ था, जीएन सक्सेना डीजी को, ये गवर्नर साहब थे जगमोहन, हमारा ऑर्डर आ गया जी, बड़े लोगों का आया, लेकिन मैंने टिकट ली जहाज़ की, मैं चला गया दोबारा श्रीनगर। मुझे ऐसे चो राम मुंशी बाग लगाएगा। यहाँ पर बहुत से पुलिस वाले थे जिन्होंने नौकरियाँ छोड़ दी, इस्तीफे दे दिए, रिटायरमेंट ले ली। तो आज भी कई लोगों की तनख्वाह तब से बंद है, मुझे पता है कई लोगों का, मैं नाम क्यों लूँ। फिर काम किया हमने।
तनख्वाह तब से बंद है
उनकी, बंद है, वो ले ही नहीं सके क्योंकि वो हाजिर ही नहीं हुए तो वो तनख्वाह बंद ही है। तो आप क्या किस किस का नाम लूँ मैं, मुझे क्या ज़रूरत है। लेकिन ये है कि 90 में एक ऐसा माहौल हो गया, खौफजदा माहौल। मुझे याद है 5 फरवरी को यूएनओ के दफ्तर में हज़ारों नहीं लाखों के जुलूस आए, बहुत जुलूस, बड़े नारे, बड़ा यहाँ क्या चलेगा, निज़ाम मुस्तफ़ा चलेगा। लेकिन ये है कि उस वक्त तक कुछ वेव ऐसी थी कि पंडित इतने अटैक नहीं किएगा, पंडित अगर मारने होते उन लोगों ने तो ज़्यादा मारते, खुले खुले मिलिटेंट फिरते थे। ये जो फोर्सेस थी इनको कोई अभी प्रॉपर आर्डर शार्डर नहीं था किसी चीज़ का, ना वो करते, अपनी सेफ्टी करते थे। बाद में काम चलाया गया, यहाँ से काम का काम का वो वहाँ एक ब्रिगेडियर नसीब सिंह कटोच था, उसने बहुत काम किया, 31 सब एरिया कमांडर। उसके अलावा और थे वो कोर कमांडर थे, मुस्लिम थे, उनका नाम मुझे भूल गया, बाद में वाइस चांसलर लगाया। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी थे महमूद रहमान, बहुत काम किया उन्होंने। जे एन सक्सेना डीजी साहब थे, वेरी हार्ड वर्कर, बहुत काम किया। उनके ऑफिस में ब्लास्ट हुआ, उसको मैं उठा के बेस हॉस्पिटल, वहाँ वो 92 बेस हॉस्पिटल बादामी बाग हाँ, मैं लेके गया था।
आप लेकर गए?
ये सहाय साहब थे वहाँ एसडीपीओ, इन्होंने काम किया है। गुलजार सिंह सलाथिया डीएसपी था, जगजीत कुमार था, बड़े लोगों ने बहुत काम भी किए हैं। लेकिन ये है कि फिर उसके बाद 1991 92 में हम लिमिटेड लोग थे काम करने वाले। Actually we were just like the, वो कहते हैं ना वो जैसे वो यूएनओ के चंद मेंबर थे, हम भी गवर्नमेंट के चंद मेंबर ही थे वहाँ पर काम करने वाले, फ्यू पीपल, बाकी लोग काम नहीं करते थे।
अच्छा, ऐसा माहौल था। कितने पुलिस स्टेशन ऐसे थे जिनमें थानेदार ही नहीं?
सारे पुलिस स्टेशनों में थानेदार थे, सारे पुलिस स्टेशनों में लोग नौकरी करते थे। यहाँ तक कि एक गाड़ी में, एसएचओ की गाड़ी में मिलिटेंट को को दूसरी फोर्सों से बचाने के लिए एसएचओ की गाड़ी में मिलिटेंट को वो वहाँ से शिफ्ट करना दूसरी जगह, वो पकड़ा गया रास्ते में, इसमें जी प्रेग्नेंट औरत है, वो पकड़े गए।
लेकिन काम करने वाले एस एच ओ नहीं थे तब कोई भी। मेरे, आप यकीन मानिए, डीजी साहब डेली मुझे मिलते थे, चाहे आप थाने में आके, चाहे मुझे बुला लेते थे। आईजी साहब मिलते थे, आर्मी के, बीएसएफ के, सीआरपी के कमांडेंट मेरे थाने में आते थे। वो, वो, वो आर्मी के अफसर भी सारे काम मैं करता था। हालात फारूक साहब वहाँ रहते थे, इनकी हालत ख़राब थी, ये चले गए थे, इनकी मादरे मेहरबान वहाँ से नहीं गई। वहाँ तक उसको इतनी तंगी थी कि गैस का सिलेंडर लाने के लिए मैं सिपाही भेजता था दुर्गा नाग मंदिर के पास। वो बत्रा की एजेंसी थी, वो अमृतलाल बत्रा की एजेंसी थी। अमृतलाल बत्रा के ही पैसे छीन के ले गया कोई उसके मैनेजर से, चार लाख तैंतीस हज़ार रुपया। वो भी मैंने वापस रिकवर करवाया और दिया उसको।
अच्छा, वो चार लाख तैंतीस हज़ार रुपये अमर, अम, बत्रा साहब को कौन लेकर गया?
अमृतलाल बत्रा के वहाँ पर पेट्रोल पंप है और कारोबार है उनका, जो मैनेजर है ना, उससे उससे वो कोई छीन के ले गए ज़बरदस्ती चार लाख तैंतीस हज़ार रुपया। वो चावला था उनका मैनेजर। फिर मुझे उन्होंने बताया जी ले गया। फिर बत्रा आया मेरे पास, फिर मैं जाके वो पकड़ लिया आदमी, रिकवर करके पैसे दिए उनको।
अच्छा, दूसरा मुझे ये बताइएगा कि कुछ याद है आपको टीकालाल टपलू की शहादत के बारे में, या बाकी किसी बड़े कश्मीरी पंडित जो वहाँ पर शहीद हुए, डायरेक्टर दूरदर्शन शहीद हुए, या उसके अलावा मुशीरुल हक जो कश्मीर यूनिवर्सिटी के रजिस्ट्रार थे वो शहीद हुए, इनमें से कुछ आपके जहन में कोई पिक्चर है, या रूबिया सईद की किडनैपिंग को लेकर आप उस वक्त वहाँ पर आपने क्या देखा?
देखिए, जो रूबिया शहीद है ना, इसको जब वापस लाया ना, इनके लिए जो आदमी छोड़े गए, इसको पंडित थे वहाँ, वो वो जो हाई हाई कोर्ट है वहाँ पंडित पोस्टर थे वो, उनकी बेटी भी डॉक्टर, ये भी डॉक्टर थी, ये दोनों फ्रेंड थी, उन्हीं के घर लाया गया। फिर वहाँ से वो दौड़े, उसको बड़ी मुश्किल से उसके घर पहुँचाया। यहाँ तक तलक है वो। आपने क्या क्या पूछा पंडित जी का वो?
नहीं, मैंने कहा कि वहाँ इतने सारे पंडित शहीद हुए, उन आ, कोई आपके दौर में या आपके वक्त में जब एस एच ओ राम मुंशी बाग आप लगे, आपको याद है कोई ऐसी किलिंग हुई हो आपके वक्त में?
बहुत किलिंग्स हुई हैं। मैं आपको बताऊं कि आप बताओ, मुशीरुल हक कहाँ से किडनैप हुआ? यूनिवर्सिटी से। मेरा एरिया नहीं था वो, खेड़ा एच एम टी का। लेकिन जब उनको ढूंढना था हर जगह मुझे साथ ले जाते थे। फिर वह यहाँ से वो मिली उनकी लाशें, वहाँ मैं गया, वो लाई, लाई लाशें। आपको यहाँ तक बताऊं कि पोस्टमार्टम करने के लिए हॉस्पिटल में लाशें नहीं जाने देते थे।
उसकी वजह?
खौफ। हर आदमी जो है वो एक हो चुका था कि वो सरकार डरती थी। जैसे मैं आपको बताऊं, मैंने अपने सिपाही को कहा, यार ये आदमी तुमने इसको सलाम की, ये कौन है, मेरी मुझे इसकी शक्ल से लग नहीं रहा कि तुम इसको सलाम करो। कहता जी हमारे एरिया का जेब कुतरा है। तो मैंने कहा तू इसको सलाम क्यों कर रहा है? कहता डर रहा हूँ इससे भी,
जेब कतरे से डर रहा हूँ।
जेब कतरे से डर।
ये अब नब्बे के हालात बता रहे इतनी भयंकर थे कि जेब कतरे तक कोई सलाम
जेब कतरे को सिपाही सलाम कर रहा है। मैंने कहा क्यों कर रहे हो? कहता ये जेब कुतरा है, हो सकता कल ये गन लेके आ जाए मुझे मारने जा मेरे घर में।
तो ये हालात बहुत ख़राब थे, बहुत ही ख़राब। 90
मतलब आप मानते हैं कि वन साइडेड सब कुछ हो चुका था, सरकार हो, एडमिनिस्ट्रेशन हो, पुलिस हो, लगभग हर जगह आतंकवादियों की वो जो है पेनिट्रेशन हो चुकी।
मुझे ये कहा गया कि आप गिल साहब के साथ रहते हो, ये आईपीएस अफसर है, ये आपको ढूंढ के मार देंगे मिलिटेंट, क्योंकि वो उसके साथ रहना ठीक नहीं, क्योंकि कल जी कश्मीर जो है ना याद हो जाना, आपको मार देंगे। मैंने कहा यार मार देंगे तो मार देंगे, वो मरे, मैं इंडियन हूँ, अगर मेरे इंडियन भाई मर जाएंगे तो मैं मर जाऊँगा, अगर वो बचेंगे तो मैं बच जाऊँगा, लेकिन ये है कि मरने वाला आसानी से नहीं हूँ, मैं मारने वाला हूँ। अगर कोई मुझे मारने आएगा मैं पहले मार दूंगा, एक सेकंड का फ़र्क होता है गोली का, एक सेकंड का भी नहीं, उसकी गोली पहले चल गई मैं मर जाऊँगा। मुझ पर बड़े अटैक हुए हैं।
अच्छा, एक आप बता रहे थे थाने में क्या हुआ था?
मैं आपको बताऊँ ना, मेरे ही अल्डी ने मेरे टेबल के नीचे टाइम बम रख दिया। मुझे किसी ने कहा कि आपको कोई बाहर मिलने आया है जम्मू का। मैंने कहा यार डोगरी बोलने वाला आया है, मैं उसको मिलने खुद ही बाहर चला गया। इतनी देर में मेरा दफ्तर ब्लास्ट हो गया। अगर मैं,
अच्छा, ये आपकी किस्मत थी कि आप बाहर निकल गए किसी से मुलाकात करने के लिए तो ब्लास्ट हो गया था।
अगर मैं वहाँ रहता ना, उसको कहता बुलाओ अंदर, तब मैं ब्लास्ट हो जाता। हाँ मेरा इंटरव्यू लेना है, आपने खुद ही कहा अंदर चलो, मैं तो आपको कह रहा बाहर ही बैठ के कर लेते हैं। <laughs> तो ऐसा हुआ कि कुछ बातें याद आ रही हैं, कुछ नहीं आ रही हैं।
हाँ, आप, आप बता रहे हैं उसके बाद क्या हुआ, आपको कैसे पता चला अर्दली ने किया है?
बाद में पकड़ा गया ना।
तो आपने पूछा उससे?
वो कहता जी मैं जब बाज़ार जाता आपके लिए चाय लेने, पत्ती लेने, दूध लेने, तो मुझे कहा कि तुम्हारी माँ का ये नाम है, मुझे चार पांच लड़कों ने पकड़ लिया, तुम्हारी माँ का ये नाम है, बाप का ये नाम है, भाई का ये नाम है, तुम्हारा घर वहाँ है, तुम्हारे मोहल्ले में चाचा ये है, ताया, हम सबको मार देंगे, अगर तुमने बचना चाहे उनको बचाना है तो ये एस एच ओ को टेबल के नीचे टाइम बम रख दे। तो मैंने रख दिया। ये बात हुई। जहांगीर,
खान साहब, आपकी बहादुरी आज भी मैं देख रहा हूँ कि आप इस, इस हादसे को ऐसे बयान कर रहे हैं कि जैसे बिल्कुल कुछ ना हुआ, वरना ये तो बहुत बड़ा हादसा है अपने आप में कि आपके टेबल के नीचे कोई टाइम बम रख रहा है और आप बाहर निकल गए तो आप बच गए, अदरवाइज तो।
के राजेंद्र ने कहा कि वहाँ पर एक वो है, वो डल गेट के पास था एक वो एमएलए रहता था, बावन क्या कोई इस तरह नाम था उसका, कि वहाँ ब्लास्ट हुआ आप जाओ। मैं गया तो सामने से एक मिलिटेंट आया, उसने मुझ पर पांच फायर किए। मैं जिप्सी स्टार्ट करने लगा, उसने मुझ पर पांच फायर किए, वो गोलियां इधर उधर लग गई। वो मैंने कहा क्या करता है ये, इस तरह थोड़ी गोली चलाते हैं। मैं, मैं जिप्सी से उतरा, मैं अपना पिस्टल निकाला, उसको गोली मारी, मार दिया। क्योंकि अगर उसकी गोली लगती मैं मर जाता, उसकी नहीं लगी, मेरे वाली लग गई, वो वहीं मर गया। फिर मेरे पर एक ब्रस्ट मारा किसी ने ऊपर से ए के फोर्टी सेवन का, वो साइड से निकल गई गोलियां, मैं बच गया। मैं आपको बताऊं, ये अशोक भान साहब थे एसपी अनंतनाग, इसको बारह ब्रस्ट मारा मिलिटेंट ने। वो इसके साथ ही हरी सिंह कांस्टेबल था सांबे का, उसने देखा कि वो मिलिटेंट एसपी को मार रहा है, वो गोली लग जाएगी एसपी को, उसने बॉडी कवर दे के एसपी के ऊपर लेट गया, सारी गोलियां अपनी बॉडी पर खाई और शहीद हो गया, एसपी को नहीं मरने दिया। कैसे कैसे लोग हैं।
हरि सिंह नाम था उनका।
हरि सिंह, हरि सिंह ने, अशोक बान था एसपी अनंतनाग, फिर इसको लगी थी गोली, ये दाखिल हुआ बेस हॉस्पिटल, मैं रहा इसके साथ वहाँ।
इस तरह के मतलब फिदायीन नौजवान जो है वो Jammu Kashmir पुलिस में।
Jammu Kashmir पुलिस में तब भी बड़े बहादुर लोग थे, आज भी हैं। Jammu Kashmir की ज़मीन जो है ये सरज़मीन है, ये वाकई हिंदुस्तान का सर है, ताज है। इसमें ताज जैसे ही लोग रहते हैं और अपने वतन के लिए मर मिटने को तैयार थे और मर मिटने को तैयार हैं, बहादुर हैं, देश के लिए काम करते हैं। बड़ी बड़ी स्टोरी हैं, कभी बैठोगे मैं बताऊंगा, सुनाऊंगा। बड़ी ऐसी ऐसी बातें भी हैं जो बड़ी ख़तरनाक हैं, जो दिल को लगती हैं। कश्मीरी मुसलमान बहुत मरे हैं। आज का आज मिलिटेंसी में, एंटी मिलिटेंसी में कश्मीरी मुसलमान काम करते हैं। मेरे साथ यहाँ सुरनकोट में था मंजूर सोपुर का, बहुत दलेर इंस्पेक्टर था, यहाँ काम किया पुंछ में, सुरनकोट में। फिर मैंने उसको एसएचओ लगाया पामपुर। वो मुझे ईद वाले दिन छुट्टी के दिन, मैं एसपी अवंतीपुर था, मुझे एयरपोर्ट छोड़ने आया। फिर मुझे स्विच ऑफ ऑफ किए जहाज में, ऑन किए सतवारी में, एयरपोर्ट पर जम्मू में ऑन करते आईजी कश्मीर थे एसएम साहब, मुझे फ़ोन करते तुम्हारे एसएचओ मार दिए मिलिटेंटों ने। दूसरी फ्लाइट से मैं चला गया श्रीनगर, उसी वक्त एयरपोर्ट से वापस उसकी डेड बॉडी लेके फिर उसके घर गया मैं।
सीधा वापस
सोपोर एसपी था, जाना था। फिर मैं ईद शीद तो भूल गया, फिर मैं तो वहाँ चला गया। लेकिन वो लड़का दलेर बड़ा था, उसके मरने का भी बड़ा दुख है। तो
अच्छा, एक चीज़ मुझे और खान साहब बताइए, क्या आप भी मानते हैं कि बहुत सारे पॉलिटिशियन आजकल ये बात करते हैं, कहते हैं जी जगमोहन जिम्मेदार थे कश्मीरी पंडितों की, जो कश्मीरी पंडित कश्मीर वैली से निकले, ये भी कहा जा रहा है जी उनके लिए ट्रक लगाए जा रहे थे, उनके लिए बसें लगाई जा रही थी। जबकि जब मैं जगमोहन की किताब माई फ्रोजन टर्बुलेंसेस पढ़ता हूँ, उसमें जगमोहन ये सवाल करते हैं, कहते हैं जी मुझे बताइए ट्रक कहाँ लगे थे, बसें कहाँ लगी थी, कोई नंबर होगा, कोई डेट होगी, कोई हिसाब किताब होगा उसका, ये जानना चाहता हूँ इसमें कितनी हकीकत है?
इसमें इतनी हकीकत है, जगमोहन गवर्नर साहब एक ही पुलिस स्टेशन में गए होंगे मिलने एसएचओ को, वो सरदार खान है, वो मुझे ही मिलने आए थे। और उन्होंने मुझे ये भी कहा था, सरदार खान आपके साथ मैं, मेरा राजभवन, मेरा पूरा मुल्क, सारा हिंदुस्तान आपके साथ है। आप जिस तरह से काम कर रहे हैं करते रहो, हमें फ़ख्र है आपके पर। आप यकीन मानिए, उन्होंने हम सबको ये डायरेक्शन दी थी मीटिंग में, इंक्लूडिंग डीजीपी, आईजीपी, एसएसपी, एसएचओ, सभी को, कि पंडित यहाँ से माइग्रेट नहीं करने चाहिए, इनको प्रोटेक्ट करो। गवर्नर साहब ने एक भी पंडित को वहाँ से भागने के लिए या माइग्रेट करने के लिए, पलायन करने के जो जो भी आप कहते हैं, किसी को नहीं कहा, ना कहा। अब ये जो सियासत चलती है ना, कोई कह रहा कि पंडितों को मरवाया गया, कोई कहता कि, आप यकीन मानिए कि वहाँ पर एक वेद मरवा थे,
वेद मारवा, बिल्कुल
एडवाइज़र,
एडवाइजर थे,
वो जब सारी मस्जिदों में नाइन्टी में नारे लगते थे, आज़ादी आज़ादी, हर मस्जिद से पूरी रात पूरी कश्मीर में ये नारे लगते थे मस्जिदों में, बंद ही नहीं कोई करवाए। तो मरवा साहब वहाँ पर इस कदर घबराए, इस कदर घबराए को कभी अपनी कोठी के उस कोने में जाके बैठ जाएं, कभी लान में बैठ जाएं, कभी वो दरख्त है वो चिनार का उसके लान में उसके नीचे जाके बैठ जाएं। हम कहें जनाब परवाह नहीं करो, कुछ नहीं होता, ये भी हमारे जैसे ही, हम इनसे ताकतवर हैं, अगर कुछ भी होगा हम इनको मार देंगे, आपको नहीं मरने देंगे। वो कुछ ज़्यादा ही घबराए, लेकिन फिर भी बेचारा बड़ी मुश्किल से दिन कटवाए उसको। कोई ऐसे ऐसे भी होते हैं, मगर ये है कि हालात कुछ ज़्यादा ही ख़राब थे नाइन्टी में, मैं क्या बताऊँ आपको,
बहुत ज़्यादा ख़राब थे। अच्छा सरदार खान साहब, मुझे ये बताइएगा कि दूसरा ये भी जानना चाहता हूँ, सियासतदानों का कितना रोल था इस आग को लगाने में या इस आग को और ज़्यादा तेज़ करने में?
सियासतदान सारे घबराए हुए थे। इन्होंने पीर गुलाम हसन शाह को बुलाया कि एडवाइज़र बनाते हैं, उन्होंने कहा भाई ना, मैंने जो कर लिया कर लिया, वो बिल्कुल नहीं आए। इन्होंने मीर नसरुल्लाह चीफ सेक्रेटरी रिटायर हुए थे, उसको बुलाया, वो नहीं आए। कार साहब को बुलाया, गेस्ट हाउस में रखा दो तीन दिन। उनका नाम था गुलाम रसूल कार, कांग्रेस के प्रेसिडेंट थे।
कांग्रेस के बड़े
हाँ, तो वो मुझे मैं मुझे कहा डीजी साहब ने कि आप इसके बाद बैठना, गपशप लगाना। उसको पता नहीं चीफ मिनिस्टर बनाना था या एडवाइज़र बनाना था या गवर्नर बनाना, क्या करना था, तो बात नहीं बन रही थी। तो वो बार बार मुझे पूछे आपका नाम क्या, मैंने कहा भाई वो, वो, वो उसका नाम ना गुलाम रसूल कार, मैं कहूँ सरदार खान, उसको सेटिस्फैक्शन ना हो। उसने मुझे दो बार तीन बार चार बार पूछा, फिर मैंने कहा जी मेरा नाम है सरदार खान मोटरसाइकिल। कहता है मोटरसाइकिल क्या आता है? मैंने कहा अगर आप कार हो सकते हैं, मैं तो मोटरसाइकिल तक भी हो सकता हूँ। तो फिर सेटिस्फाई हुआ, बंद ही नहीं कर रहे हो, बार बार पूछा आपका नाम क्या है। जहाँ तक सियासत का तल्लक है, कश्मीर में सियासत बिल्कुल डेड हो चुकी थी। लोगों को पता ही नहीं था कि मैंने आज मरना है या कल मरना है, चाहे वो मुसलमान था चाहे हिंदू था चाहे पंडित था, लेकिन लोग जो अमीर लोग थे, जो पढ़े लिखे लोग थे, चाहे अफसर लोग थे, वो सारे खौफजदा थे, बहुत खौफजदा थे, बहुत।
डरे हुए थे। अच्छा मुझे ये बताइए खान साहब, आपको वो कुछ याद आता है दौर जिस दौर में पुलिस ने म्यूटनी की थी, बगावत की थी और बगावत करके पुलिस वाले युवा क्या कहते हैं वो भी एक जगह बैठ गए थे?
तब मेरी ड्यूटी इधर आ गई थी आर एस पुरा, मैं 92 में आ गया था, उसके बाद हुआ था। 92 से पहले ये कोई बगावत नहीं हुई थी। जिन्होंने की थी वो मेरे दौर में एक बार हुआ था, मैं गया था एसएसपी के ऑफिस, मैंने यार फिर खर्चा नहीं है, कोई सौ दो सौ रुपया दो मुझे, के राजेंद्र साहब को कहा। इतनी देर में बाहर में स्टूडेंट्स आए मेडिकल कॉलेज के, मैंने थोड़ा सा अपने बंदे लिए पाँच सात उनके पीछे दौड़ा, भागो यहाँ से। आप यकीन मानिए पी एच क्यू के मुलाजिम, पुलिस के मुलाजिमों ने मुझे और मेरे बंदों को कहा, Indian dogs go back, don't touch the students. मैंने पी एच क्यू के पुलिस के मुलाजिमों ने कहा था।
पीएचक्यू के मुलाजिम
मैंने कहा डीजी साहब को जनाब सीधे कर दूं, कहता अभी रहने दो। यकीन मानिए ईमानदारी की बात है।
हालात मतलब इस तरह के थे। अच्छा खान साहब, मुझे एक चीज़ और बताइए, कुछ एनकाउंटर्स याद आते हैं, जहन में आता है कि किस कौन कौन सा टेररिस्ट था?
अरे रहने दो, बात बड़ी बातें हैं। एक तो मैंने पहले ही बताया धर्मवीर को मारा था गुलटेन, वो इसके अलावा भी बड़े का हैं काफ़ी जगह पे एनकाउंटर। तो फिर त्राल ने ज़्यादा करवाए, त्राल में ज़्यादा हुए हैं। जब मैं एस पी अवंतीपुर था, यहाँ काफ़ी काम हुआ है। मैं निकला ही नहीं वहाँ से, उधर ही रहा, बहुत काम किया।
अच्छा, मुझे ये बताइएगा, उसके बाद आप जम्मू आए, जम्मू आने के बाद फिर आप दोबारा जब गए और आप लगे पापा टू, बड़ा मशहूर इंटरोगेशन सेंटर।
हाँ, मैं वहाँ 95 में एस एच ओ पापा टू रहा हूँ छः महीने के लिए। मुझे आईवेली साहब, आई जी साहब थे, वो बड़ा विश्वास रखते थे, वो ले गए, फिर काम किया वहाँ ने। वो मनापली सी बनाई हुई थी दूसरी फोर्स ने, मैंने नहीं चलने दी। मैंने कहा ये कानून जे के पी के हाथ में है, जे के पी वाले ही करेंगे सारा कुछ। तो वो मेरी अफसर मेरा साथ देते थे, चाहे अशोक बान साहब थे, चाहे आईवेली साहब थे, तो डी जी साहब थे गोपाल शर्मा साहब, बिल्कुल साथ देते थे। उन्होंने कहा जो करना है वही करना है, ठीक है, लाफुली करना है, काम करवाया उन्होंने, काम किया। उसके बाद मुझे एस पी अवंतीपुर लगाया गया, वहाँ भी काम किया। दूसरी फोर्सेस के लोग आते थे, जी आप ऑपरेशन हटा दो, मैं नो, मेरे लड़के हैं कश्मीर के, अगर कश्मीरी मिलिटेंट गोली चलाता है तो कश्मीरी मिलिटेंट को कश्मीरी सिपाही ही मारेगा, तो कश्मीरी सिपाही हैं, चाहे वो मुसलमान थे चाहे वो हिंदू थे, उन्होंने काम किया, उन्होंने डट के मुकाबला किया। और
कुछ कुछ अफसर याद है आपको अपने, कुछ लड़के जो आपके जहन में आज भी होंगे कि यार ये वो अफसर थे जो कमाल का काम कर रहे? और वो भी कश्मीर के।
कश्मीर के बहुत लड़के, मैंने कहा ना मंजूर इंस्पेक्टर बहुत दलेर था। अब कुछ लोग ऐसे हैं जो काम कर रहे हैं, जिनके रैंक एसपी हैं, डीएसपी हैं, इंस्पेक्टर हैं, एसएसपी हैं, मेरे साथ काम किया है। ये लड़का एसएसपी अनंतनाग है,
किफ़ायत हैदर,
उस वक्त वो थे, ये इस वक्त जो एसएसपी अनंतनाग हैं, ये बड़ा दलेर लड़का है। वो था वो आशिक बुखारी,
आशिक बुखारी।
बड़े लोगों ने बड़ा काम किया है, बड़े नाम है।
मुझे Sardar Khan साहब ये बताइएगा कि क्या आपको लगता है कश्मीर फाइल्स जो फिल्म बनी है उसमें जो कुछ दिखाया गया है, कहते हैं हकीकत से परे है, ये सदाकत नहीं है, ये सच्चाई नहीं है कश्मीर की, आप इसको लेकर क्या कहते हैं?
मैं, मैं ये नहीं कहता हूँ कि कत्लेआम नहीं हुआ। कत्लेआम तो उन दिनों में हुआ जब वो कौरव पांडु थे। कत्लेआम तो तब भी हुआ जब मुगल थे। औरंगजेब ने अपने सगे भाइयों को मार दिया, अपने सगे बाप को जेल में डाल दिया। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि पंडितों के साथ ज़्यादती हुई है। मिलिटेंटों ने, चाहे वो कश्मीर से आए, चाहे कश्मीरी थे या पाकिस्तान से आए, उन्होंने मुसलमान मारे, लेकिन कश्मीरी पंडित जो था ना, वो एंटी मिलिटेंसी, उनका कोई रोल नहीं था। वो मारे जो है ना, जो फिल्म वाले ने दिखाए मारे, वो ये कम दिखाए इसने, इनके साथ बड़ी ज़्यादतियाँ हुई हैं, बहुत जुल्म हुए हैं। इनको तो लल्लू पंजू ने भी लूटा है, इनको तो पंडितों ने भी कईयों ने, इनके साथ बड़ी ज़्यादती हुई है बहुत ही। मैं आपको कहूँ ना, आप देखो ना, हम यहाँ जम्मू में रहते हैं, हम गांव के रहने वाले हैं, हम इतनी गर्मी में, जब गर्मी लगती है, जो हमारे पास एसी नहीं हो, बिजली नहीं हो, जाके नहर में कूद जाते हैं। पंडित कहाँ वो दमाना के पास, वो मुट्ठी शुट्ठी में टीन के शेडों में रहते हैं। जो अब भी क्या है कश्मीर में इतनी अच्छे ठंडे इलाके के रहने के बावजूद।
रहते थे, अब तो
अच्छा, मुझे वो पंडित जो मुलाजिम थे ना श्रीनगर सिटी में, कोई दो दो एक एक दो तीन तीन सिपाही थे ना थानों में, वो सारे मुझे दिए कि इनको प्रोटेक्ट करना। मैंने उनको ऐसा मोटिवेट किया, पंडित एंटी मिलिटेंसी में जना ऑपरेशन में जाते रहे और एनकाउंटर डट के किया, उन्होंने ठीक ठाक काम किया, बहादुरी से काम किया पंडितों ने भी। इंसान तो इंसान बराबर है। मैंने कहा ना जगमोहन ने बहुत काम करने थे, लेकिन वो इंसिडेंट एक ऐसा हो गया, वो मौलवी फारूक का हो गया जो, तो फिर उसको बदल दिया, वरना वो काम पटरी पे चढ़ा गया था, काम चल चला दिया था उसने।
अच्छा, एक एक चीज़ और सरदार खान साहब मुझे बताइएगा, उन्नीस सौ उन्नानवे से लेकर उन्नीस सौ बानवे तक श्रीनगर की कमान किन किन एसएसपी के हाथ में थी?
पहले थे अला बख्श साहब, बहुत काम किया, फिर लगाया मसूद चौधरी साहब को, फिर एक और आए थे कोई खान साहब थे, वो वो भी नहीं चल पाए। फिर सारी कमांड इसी ने संभाली, ये अपने है ना के राजेंद्र साहब, यही रहा वहाँ। एसएसपी श्री एसपी सिटी था, SSP Srinagar, DIG Srinagar, IG Srinagar Kashmir, फिर ये डीजी Jammu Kashmir, ही वर्क। हालांकि इसको गोलियां भी लगी, ये मौत के मुंह से क्यों बच गया, कैसे बच गया, लेकिन इसने अपने आप को पूरे को अपने डेडिकेट ही कर दिया इसने अपने डिपार्टमेंट और अपने देश के लिए। बहुत ही हार्ड वर्कर और ईमानदार और डेडिकेटेड पर्सनैलिटी है, बहुत काम किया इसने। शिव कुमार शिव मुरारी सहाय, उसने भी बहुत काम किया है। ये लोग दलेर थे, बहादुर थे। फारूक खान साहब ने काम किया है। फारूक खान साहब एसपी ऑपरेशन थे जब, इसके बाद इरशाद ने भी किया, शेख महमूद, काफ़ी लोगों ने काम किया, लेकिन जिस जिसने काम किया वो भूलता नहीं है, बहुत काम किया है।
यानी आप ये मानते हैं कि जो पहला दौर था मिलिटेंसी का उन्नीस सौ पचानवे छियानवे तक, वो ज़्यादा ख़तरनाक दौर था, और छियानवे के बाद स्पेशल ऑपरेशन ग्रुप बना और भी बहुत कुछ हुआ। आप क्या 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 बड़ा बदलाव आपने उन्नीस सौ पचानवे से पहले और पचानवे के बाद देखा?
देखिए, 90 में महमूद रहमान जो थे ना, वो थे additional deputy chief additional chief secretary home. वो कर चले चले गए वो वहाँ पर वो, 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 वो हारवन से आगे वो कौन सी जगह है वो?
हजरतबल
नहीं नहीं नहीं, जहाँ ट्राउट मछलियाँ हैं, दाशीगाम, दाशीगाम चले गए ट्राउट मछली खाने के लिए, मिलिटेंटों ने घेर लिया।
दाचीगाम।
आप यकीन मानिए बीएसएफ शाम पड़ गई थी, अंधेरा हो गया था। बीएसएफ को कहा लाओ उसको वापस, वो घिरे में थे, घेरे में थे, उनके साथ लाल दीन था एक एएसआई। महमूद रहमान ने गोली गाली चलाते रहे। आप यकीन मानिए उस वक्त कोई नहीं गया, ना बीएसएफ ना आर्मी, मैं गया।
गोलियां चलाते ले गया दो गाड़ियाँ तीन, चलाई गोलियाँ, मिलिटेंट भगा दिए। महमूद रहमान को दाशी गांव चलाया। और सक्सेना साहब थे गवर्नर, वो मुझे राजभवन लाया, मैं लेके गया इनको राजभवन महमूद रहमान को। और गवर्नर साहब ने मेरे मुंह में खुद अपने हाथ से लड्डू डाला कि आपको मुबारक है, आपने बहुत बड़ा काम किया है। बस इतना ही था, लड्डू ही मिला मुझे वो एक लड्डू। मैंने कहा चल लड्डू तो लड्डू ही सही।
उसके अलावा और कुछ नहीं?
उसके अलावा मुझे डीजी साहब ने पाँच सौ रुपया इनाम दिया था, पाँच सौ रुपया इनाम दिया, सर्टिफिकेट।
पाँच सौ रुपये जो काम आपने कश्मीर में किया उस काम के लिए कोई कमेंडेशन मेडल मिला हो, उस काम के लिए कभी आपको रैंक में प्रमोशन मिली हो, कुछ और हुआ?
होश ही नहीं थी सरकार को, मेडल किसने देना था, मेडल देने की तो बात ही नहीं, होश ही नहीं थी सरकार को। वो पता नहीं आज बचते हैं ना बचते हैं, अफसर भी होते। मैं कहता हूँ डीजी साहब को मैंने एक बार सिपाही के साथ लड़ते हुए देखा, डीआईजी थे एसएस अली, वो कहते हैं सिपाही को गेट आउट, कहता हो क्या बात करता है तू, बाहर से आया है एसएस अली, मैं कश्मीरी हूँ, मैं कश्मीरी, कश्मीर से किधर गेट आउट जाऊँगा, तुम जाओ गेट आउट, तुम बाहर का है। सिपाही कहता है डीआईजी को। ये हालात थे, मैं सच कह रहा हूँ ईमानदारी से। लोग लोग तो बेचारे डिस्टर्ब थे, परेशान थे, पढ़े लिखे लोग बहुत परेशान थे। सिर्फ गुंडों गर्दों का राज था, जो बदमाश थे या को गुंडे थे, जो क्रिमिनल थे, उनको गन्ने दे दी उन्होंने, जिसको जी चाहा मार दिया, जहाँ जी चाहा चले गए। सामने साथ खड़ा मिलिटेंट, लेकिन दूसरा आदमी ये नहीं बताता कि ये मिलिटेंट है, खबर नहीं देता था। 90 में, 91 में, 92 में, उसके बाद हालात बदले। उसके बाद तो किसी पैसे की खातर लोगों ने बेगुनाह भी पकड़ाए, जा जो भी किया, लेकिन सरकार काम ठीक करती रही।
सरकार काम ठीक करती रही। सरदार साहब, आखिर में आपसे ये जानना चाहूँगा, क्या लगता है आपको कि आज जो हालात हैं कश्मीर, वादी कश्मीर के, इन हालात को ध्यान में रखते हुए, कश्मीरी पंडितों के दुख दर्द को ध्यान में रखते हुए, क्या आपको लगता है कभी वो दिन आएगा जब कश्मीरी पंडित अपने घर वापस जाएंगे?
कश्मीरी पंडित के और कश्मीरी मुस्लिम के जो कश्मीरी लोग हैं ना, मैं आपको बताऊं, मिसाल देता हूँ, कश्मीरी मुसलमान जिनका लड़का टेररिस्ट में आया है, चाहे ज़बरदस्ती चाहे मर्जी से, वो कोट भलवाल जेल में है, सेंट्रल जेल में है, कठुआ जेल में है, लेकिन वो जब उसके टेररिस्ट के माँ बाप भाई बहन उसको मिलने आते हैं, रात को कहाँ रहते हैं? होटल में नहीं ठहरते और पंडितों के घर रहते हैं। इनकी दोस्ती उतनी है जितनी आज से सौ साल पहले थी। वो लोग पंडित और मुसलमान उतने ही दोस्त हैं, मैंने अपनी आंखों से देखा है, उतने ही दोस्त हैं जितने वो पहले थे। ये सियासत चल रही है, जिस तरह से सियासतें चलती हैं, जिस तरह लोग करते हैं, तब तो दुनिया एक दूसरे को मार के ख़त्म हो गई होती। ऐसा कुछ नहीं है, लोगों की दोस्ती उतनी है। कश्मीरी पंडित घरों में रहेंगे, उनको भी यकीन है, जिन्होंने नहीं रहना है उन्होंने। पाकिस्तान भी तो मुसलमानों के लिए बना था, पाकिस्तान में मुसलमान कम है, हिंदुस्तान में ज़्यादा है। अपना वतन अपना वतन है, अपना वतन कौन छोड़ता है।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे retired SP sardar khan। आपने सुन लिया इनकी जुबानी कि कश्मीर के उन्नीस सौ उन्नानवे नब्बे के हालात क्या थे, चरमराई व्यवस्था थी और चरमराई व्यवस्था के बीच में सरदार खान को जब कश्मीर घाट, कश-, वादी कश्मीर भेजा गया तो हालात क्या थे वो भी आपने सुन लिए और इनकी जुबान से आपने सुन लिया। जगमोहन नहीं बल्कि वो डर, वो खौफ जो आतंकियों ने पैदा किया था कश्मीरी पंडितों को टारगेट करके और चुन चुन कर जो, जो कश्मीरी पंडितों को वहां पर शहीद किया गया, उसने इतना डर और खौफ अकलियत के अंदर भर दिया था, जिस डर और खौफ के कारण कश्मीरी पंडितों को रातों रात कश्मीर छोड़ना पड़ा, पलायन करना पड़ा। उधमपुर, जम्मू, दिल्ली, बॉम्बे, कहां नहीं कश्मीरी पंडितों को जाना पड़ा। जाहिर सी बात है कश्मीर फाइल्स में जो कुछ दिखाया गया, सरदार खान साहब कहते हैं ये बहुत कम है, इससे ज्यादा उनके साथ हुआ है।